याँ यह बात किती बीसी चीज़ करें हम लोग ने बात किती बीशी चीज़ को कर रहे हैं कैसे अलग अलग मॉडल से अटम की स्ट्रक्चर के एक्स्प्लेइन गरते हैं वो हमने बात किती सबसे इंपॉर्टेंट जो की थी वह थी रदरफोर्ज अटोमिक मॉडल के बारे में कि रदरफोर्ज अटोमिक मॉडल क्या होता है क्यों हमने रदरफोर्ज अटोमिक मॉडल को डिस्कार्ड कर दिया और मैंने आपको एक छोड़ा से टॉपिक और सिखाया था that was distance of closest approach जो कि basically आपके physics के अंदर ज्यादा काम में आता है है ना खेर चली हम बढ़ते हैं आगे और अजम स्टार्ट करने वाले हैं with very important part of this chapter that is electromagnetic radiation देखें आप सभी जानते हैं कि EMRs क्या होते हैं नहीं जानते हैं तो सुने कुछ radiation ऐसे होते हैं जिनको ट्रावल करने के लिए मीडियम के जरुरत होती है like sound waves, sound energy जो है वो मीडियम के बिना ट्रावल नहीं कर सकती है अगर आपके और मेरे बीच में vacuum है अभी तो नहीं है लेकिन अगर है तो मेरी आवास आप तक कभी नहीं पहुंच सकती है तो sound को ट्रावल करने के लिए क्या होती है मीडियम के जरुरत होती है लेकिन कुछ radiation ऐसे भी होते हैं जिनको ट्रावल करने के लिए मीडियम के जरुरत नहीं होती है तो ऐसे radiation, energy के ऐसे radiation जिनको ट्रावल करने के लिए मीडियम के जरुरत नहीं होती है उन्हें हम Electromagnetic Radiation के नाम से आनते हैं किसके नाम से आनते हैं Electromagnetic Radiation के नाम से तो असले बात करें कि Electromagnetic Radiation की property क्या होती है देखें हम अगर EMR को discuss करें basically हम यहां पर light पढ़ने वाले light जो light आपको आती ही दिख रही है ना light का dual nature होता है आपने सीखा ही तो आपको पहले basic criteria बता दू हम light का nature दो scientist ने अलग-अलग तरीके से define किया था एक तो कहा था Maxwell ने तो अभी हम जो पढ़ने वाले हो Maxwell's EMR theory है और फिर हम बात करेंगे Planks की तो दोनों का अगर मैं आपको overview दूँ तो Maxwell ने तो light के wave nature को support किया था उसने कहा था कि light किसकी form में travel करती है वेव की form में travel करती है जबकि plank ने इसके particle nature को support किया था तो दोनों के ही हम कुछ extract निकालेंगे और फिर दोनों को combine करके में सीखेंगे कि light का nature कई जगा वेव होता और कई जगा क्या होता उसका particle nature होता है तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो EMR क्या होता है तो देखो electromagnetic radiation यह ऐसा radiation होता है जिसमें दो तरह के field होते हैं एक electric field होता है और साथ में क्या होता है magnetic field होता है थोड़ा साथ ध्यान से देखना यहां पर अगर मैं आपको यह समझाने की कोशिश करूं EMR चोटा सा diagram बना रहा हूं diagram थोड़ा सा आपको अजीब सा लाई है तो कि इसमें mixing हो जाती है direction है Maxwell ने कहा था according to Maxwell emr जिसकों basically हम light wave हमारी emr के अंदर आती है emr travels in the form of waves तो जो आपका emr है electromagnetic radiation वो किसकी form में travel करता है waves की form में travel करता है तो देखो यह इस wave की direction of propagation है इस emr में दो फिल्ड होते है एक होता है electric field अगरी x direction है तो यह आपकी y direction है और यह जो direction है यह सपोज अपनी z direction है ठीक यहाँ पर आपका magnetic field होगा इस z direction के लो तो होता क्या है electric field का जो component होता है वैसे wave की form में travel करेगा समझे हो इससे नीचे जाएगा ऐसे और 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 जो आपका magnetic field component है वो इस electric field component के पर्पेंडिकुलर होगा ऐसे हैं है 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 कि समझे हो तो देखो electric field component यह और magnetic field component दोनों एक दूसरे के क्या होता है पर्पेंडिकुलर और जो direction of propagation होती है वो इन दोनों के क्या होती है पर्पेंडिकुलर तो बेसिकली यह मार में दो तरह के field होता है एक magnetic field होता है और वो कुछ इस तरह से होते हैं इस तरह से यह अगर electric field है तो यह magnetic field होगा और यह आपकी direction of propagation होती है तो बेसिकली यहाँ पर आपको याद बाद कुछ नहीं रखना है देखो समझो और भूल जाओ यह इमार होता है इसमें आपको इतना ध्यान रखना है electric field electric field magnetic field and direction of propagation direction of propagation these are all are mutually mutually perpendicular यह तीनों ही एक दूसरे के क्या होते हैं perpendicular होते हैं इस चीज़ का आपको छोटा सा ध्यान रखना है कि मेर के अंदर अभ देखो क्योंकि मैक्सेल ने कहा कियोंकि मैक्सल किसकी फॉर्म मेंटर छा भीव करता है तो यह continuously energy लेकर चलता है तो इसने continuous energy को मानगे किया था अब क्योंकि Maxwell के इसाब से EMR wave की form में travel कर रहा है तो हमें wave को समझना होगा और wave को समझने के लिए हमें wave की characteristics की बात करनी होगी तो आप next reading डालें characteristics of waves तो किसी भी वेव की जो सबसे पहली और important characteristic होती है वो होती है उसकी wavelength क्या बोलते हैं उसे wavelength तो wavelength किसके equal होती है लेमडा के equal होती है लेमडा इसका notation इसको हम यूज करते हैं देखें वेव कोई भी वेव आप बच्पन से सीखता है हो जब भी कोई एक wave travel करती है तो वो travel करती है in the form of crests और troughs तो आप कोई भी दो consecutive crests या फिर कोई भी दो consecutive troughs इनके बीच की distance निकाल लो उसी distance को हम लोग क्या बोलते हैं wavelength बोलते हैं आपको बताओं आप एक crest एक crest पकड़ लो तो इसको हम एक wave बोलेंगे एक ट्रॉव एक ट्रॉव पकड़ लो तो इसको हम एक wave बोलते हैं तो कोई भी दो consecutive crests या फिर कोई भी दो consecutive troughs के बीच की जो distance होती है उसी को हम wave की क्या बोलते है wavelength तो पहले चीज़ हम बस क्या होगा कि distance between distance between any two consecutive crests और troughs ये तो होगई wavelength क्या होती है इंपोर्टेंट चीज़ है क्योंकि wavelength distance है यहां important इसकी units इसकी जो ऐसा ही unit होती है वो तो होती है meter लेकिन atomic structure में आप इसकी बहुत सारा units use करते हो जिनमें एक important unit एंग स्ट्रॉंग जिसको आप a0 से denote करते हो और one angstrom 10 to the power 10-10 meter के equal होता है आप 14 cm बदल सकते हो ऐसे इसकी एक और unit होती है जिसे आप बोलते हो nanometer और one nanometer किसके equal होता है हाँ जी very good 10 to the power minus 9 meter के ऐसे आपने नाम सुनाओगा पीको मीटर का पी एम और जो वन पीको मीटर होता है वो 10 to the power minus 12 meter के equal होता है ऐसी एक और unit होती है फेम्टो मीटर फेम्टो जिसे आप FM से denote करते हो और one FM जो होता है वो 10 to the power minus 15 मीटर के आसपास होता है तो आपको यह सारे convergence आने चाहिए एंग्स्ट्रॉम क्या होता है उसको मीटर में करते हैं नैनो मीटर पीको मीटर और सब्सक्राइब कर सकते हैं चलिए wavelength को define करने के बाद आप देखो एक वेव को आप उसकी वेव लेंज से पैचान सकते हो जाड़ता होती है और वोईलेट की define करते हैं with respect to time जैसे यह holder है यह से वाइबरेट कर रहा है इसकी frequency क्या होगी एक सेकंड में कितनी बार वाइबरेट कर रहा है से मैंसे हम अगर वेव की frequency define करने चलें तो हम simply क्या बोल सकते हैं इसके डिफाइंड आज number of waves passing through a point passing through a point per second एक second में एक point से कितनी waves pass हो रही है उसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं उस वेव की frequency बोल सकते हैं तो आप ध्यान रखें अगर हम EMR की बात कर रहे हैं तो यह आप जानते हैं नहीं जानते हैं तो ध्यान रखें EMR vacuum में कहां पर vacuum में light की speed से move करते हैं इसलिए हम इन सकते हैं यहां मैंने vacuum में क्यों वहला मैं आपको भी आगे बताऊंगा बढ़ हाल फिलाल आप ध्यान रखेंगा आप electromagnetic radiation ने आप light की बात कर रहे हो तो आप लाइट तो light की speed से move करेगी उसके लिए new equal to see upon lambda होता है लिकने कर आप पास EMR नहीं है कोई other waves है तो उन other waves के लिए new का formula क्या बन जाएगा velocity of wave upon lambda यह कर सकते हैं चलिए यहां frequency है frequency के अगर मैं unit की बात करो unit होती है इसकी per second जिसे आप hertz के नाम से जानते हो hz एक आपको नोटेशन बताने चाहिए वन किलो हर्ट का मतलब क्या होगा 10 to the power 3 hertz second time होता है 1 megahertz इसका होता है 10 to the power 6 यह standard notation है kilo मतलब 10 to the power 3 capital M यानि mega मतलब 10 to the power 6 1 millihertz यह किसके equal होता है 10 to the power minus 3 hertz के equal कर सकते हैं चलिए copy करें फिर move करते हैं इसकी third important characteristic के उपर फिर देखो जो अपने third characteristic होती है उसको हम बोलते है wave number क्या बोलते है wave number तो देखो wave number क्या होता है पहले चीज आप आगे जाकर number of waves निकालना सीखोगे तो कुछ लोग number of waves को wave number के equal ले लेते हैं ऐसा नहीं होता है तो मैं आपको आगे समझाओंगा और यह तो आप सिर्फ देखो term का मतलब wave number तो wave number को हम लोग denote करते हैं new bar से जबका new bar होता है यह simply one upon lambda के equal होता है और इसके unit हो जाएगी हो जाएगी meter inverse इसको हम बोलते है reciprocal of wavelength और अगर आप इसके technical definition लिखना चाहो तो इसको हम लिख सकते है number of waves in one meter length यह होता है wave number का actual definition आप देखो इसे किसी की wavelength है मालो 10 to the power minus 3 meter ठीक तो wavelength क्या हो गई एक wave की length मतलब यह ना बताया दब थोड़ दर पहले कोई भी दो troughs की बीच की distance निकाल लो या दो crest तो यह wavelength 10 to the power minus 3 meter इसका मैं बोल सकता हूं in 10 to the power minus 3 meter पताव number of waves कितनी होंगी वन होगी तो इन 1 meter अगर मैं आप से number of waves पूछू हाँ तो आप 1 upon 10 to the power minus 3 कर दोगे 10 to the power 3 waves होंगी इसी को हम लोग क्या बोलेंगे इसका wave number पूलेंगे समझ सकते हो तो unit length में कितनी waves है उसी को हम wave number बोलते हैं new bar basically 1 upon lambda के equal होता है तो यह कुछ होती है वेव की characteristic wavelength और frequency किसी भी वेव को पहचानने के लिए या तो आपको उसकी wavelength पता होनी चाहिए या फिर आपको क्या पता होनी चाहिए उसकी frequency पता होनी चाहिए चलिए तो यह थी आपकी EMR theory of Maxwell इसने हम को यह सिखाया कि electromagnetic radiation किसकी की फॉर्म में travel करता है वेव की फॉर्म में travel करता है और इस थियोरी से उसने रिफ्लेक्शन रिफ्रेक्शन डाइफ्रेक्शन इन सारी चीजों को explain किया तो Maxwell की जो EMR theory होती है वो reflection reflection डाइफ्रेक्शन सब चीजों को explain करती है लेकिन वहीं पर कुछ सब्सक्राइब आसा स्केल बनता है यहां पर इससे पहले आएंगी कॉस्मिक रेस कॉस्मिक रेस इधर से इधर जाने पर वेवलेंट इंक्रीज हो रहा है मतलब वेवलेंट थिक अभी आप आगे चल कर पढ़ोगे इतना तो आप जानते हो वेवलेंट और इनवर्सले इनटेट होते हैं इधर से इधर चलने पर जो आपकी एनड़ी है वह इंक्रीज हो रही है तो अगराम वेवलेंट के डाउस में बात करें तो कॉस्मिक रेस की वेवलेंट सबसे कम होती है फिर गामा रेस फिर एक्स रेस फिर अल्ट्रा वाइलेट रीजन फिर अधर ने कि को सब्सक्राइब थेंग तो पल्ट तो फॉर तॉज़ एंक्स्टॉम से 7500 एंग्स्टॉम के बीच में आपका विजिबल रीजन है जहां हम देख सकते हैं हमें जितने भी चीज़े दिखाई देती है वह सरफ सरफ कॉन से रीजन में होती है विजिबल रीजन रिडियेशन का आपका energy order है और wavelength का order है इधर से इधर चलने पर wavelength बढ़ रही है और इधर से इधर जाने पर आपकी क्या हो रही है इनर्जी इंक्रीज हो रही है वो इतना सा काम कर सकते हैं चली एक चीज यह आप यह स्केल बना ले ताकि यह तो होई जाएगा है उसके जादा बुछ है नहीं कॉस्मिक गामा एक से अल्ट्रा वालेड विजिबल इंफारेड माइक्रोवेव और आपकी कौनसी होंगी रेडि कि भई सब यह जो मैक्सवेल जी कह रहे हैं वो सही है कि लाइट क्या है रिफ्लेक्शन हो रहा है रिफ्लेक्शन हो रहा है डाइफ्लेक्शन हो रहा है वहाँ पर तो लाइट की वेव थे बिल्कुल सही है और वो सब कुछ एक्स्प्लेन भी कर रही है लेकिन वहीं अगर ह कुछ और फिनोमेनाज में आ जाएं जैसे फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट कौनसा फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट हम बात करने ब्लैक बॉडी रेडियेशन इन चीजों को Maxwell की wave theory explain नहीं कर पाई थी, क्या नहीं कर पाई थी, Maxwell की wave theory explain नहीं कर पाई थी, तो इन चीजों को explain करने के लिए Planck ने एक नई थियोरी धी, जिसे हम Planck's quantum theory के नाम से जानते हैं, जहां Maxwell light के wave nature को support करता है, वहीं पर Planck क्या करता है, light के particle nature को support करता है, तो डिसकस करते हैं क्या होती है Planck's theory और क्या Planck ने कहा, देखें, heading डाले next, Planck's quantum theory, तिरह हम इन दोनों को combine करेंगे और इनके combination जो result बनेंगे, उनको हम लोग यहां पर use करेंगे, तो Planck's quantum theory क्या कहती है, बहुत simple, Planck's quantum theory यह कहती है, कि जब भी light travel करती है, energy travel करती है, energy is transmitted in form of small packets, छोटे-छोटे packets की form energy क्या होती है, ट्रेवल करती है, औल्दो आपको ऐसा लगता नहीं, जैसे अभी मेरे उपर जो light लगी हो मुझ पर गिर रही है, तो क्या मेरे उपर light के packet आके गिर रही है, actually तो हाँ, लेकिन अगरा अब्सर्व कर रहे हैं, तो मुझे तो light continuously आती ही दिखाई दे रही है, लेकिन actually light क्या होती है, छोटे-छोटे packets की form में ही आती है, क्यों, क्योंकि यहाँ से जो light आ रही है, वो आने वाले packets का number क्या है, बहुत जादा है, इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है, कि light क्या और यह धीरे-धीरे, sorry, light क्या और यह continuously मुझे मिलती जारी है, मैं आपको एक example देता हूँ, बहुत ध्यान से आप देखना, मेरे पास एक revolver है, असना मैं drawing पर, यह revolver है, इस revolver में 6 bullets है, आप क्या करोगे, यहाँ पर एक bulletproof glass में लगा दिया है, और यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, आपने क्या किया, मैं यह अब जर्व कर रहा हूँ, आपने यहाँ से एक bullet fire की, तो आपने यहाँ से bullet fire की, तो बताओ यह bullet आएगी, और जाकर इस wall से टकराएगी, ग्लास अच्छी quality का है, तो मतलब यह मुझे हिट नहीं करेगी, बुलेट पर ग्लास है, हुआ क्या मैं अगर observe करूँ, वहाँ से एक bullet आई, इस bullet को मैं energy का एक packet बोल सकता हूँ, यह bullet कुछ certain amount of energy लेकर चल रही है, और जब यह इस wall से टकराएगी, अपने सारी इनर्जी इस wall को transfer कर देगी, सेम ऐसे ही, हम दूसरी bullet को fire करेंगे, फिर एक और packet आएगा, तीसरा, एक और packet, चौथा, एक और packet, इस तरह से total 6 packet of energy मेरे पास आजाएगे, बताओ, एनर्जी मुझे continuous नहीं मिल रही है, या discontinuous नहीं मिल रही है, discontinuous नहीं मिल रही है, अब इसको हम क्या करते हैं, replace कर देते हैं, एक automated rifle से, यह बहुत ही आधुनिक, मतलब modern rifle है, और यह एक second में 200 round fire करती है, 200 rounds per second, मतलब एक बार trigger दबा और भूल जाओ सामने कौन है, एक trigger दबाया, यहां से एक साथ आपकी लगादा, धरादा, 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 कितनी bullets आएंगी, 200 bullets आएंगी, मैं या खड़ाओ, मेरे पार लगाता रहा कि कितनी bullets गिर रही होंगी, लेकर चलाओ, आप सोचो, 200 में ही मुझे continuous दिख गया, तो जो मेरे सिर्क्यों पर light गिर रही है, इसमें तो 10 to the power 23, इतने सारे packets, एक सेकंड मैं के गिर रहे हैं, तो आपको फील नहीं हो सकता है, कि यह energy आपको discontinuously मिल रही है, लेकिन actual funda तो यही है, कि आपको energy कैसे मिल रही होगी, continuously, discontinuously ही मिल रही होगी, तो बस यही होती है आपकी planks quantum theory, जो मैंने आपको यहां पर समझाए, चलिए, यह तो ही बातें, क्या होती है, क्या नहीं होती है, अब लिखते हैं स्केस्ट वेट्मेंट, तो आप लिखें, according to planks, अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स, energy is transmitted, energy is transmitted in form of small packets, और units, लाइक जैसे बुलेट थी, तो यह एक small packet था, और इन packets को हमने लोग क्या बोलता है, हैं called quanta, किसके नाम से जानते हैं, quanta के नाम से जानते हैं, ठीक है, तो planks quantum थे लिए कहते हैं, energy हमेशा किसकी form में travel होती है, छोटे-छोटे packets की form में travel होती है, और इन छोटे-छोटे packets को हम किसके नाम से जानते हैं, quanta के नाम से जानते हैं, चीज़ अगर आप light energy की बात कर रहे हो इन केस ऑफ light energy इस पैकेट्स या क्वांटा आर कॉल्ड फोटो तो लाइट की प्रेजेंस में सुरी लाइट एनरजी की केस में हम इन छोटे-छोटे पैकेट्स को क्या बोलते है क्वांटम असलब लाइट का जो एक पैकेट आ रहा है एनरजी का वह एक फोटोन की बात आ गई है तो आप फोटोन के बारे में कुछ इंपोर्टन चीजे देख लें जो आपको पता होनी चाहिए बस पता होनी चाहिए इनकी पीछे मत पढ़ना आपको बताओं जब मैं पढ़ता था खुद पढ़ता था तब क्या उता था ना हम बोलते हैं बोलते दिदे कुछ तो से कई scientist प्रवर्ति के आपको teacher भी मिल जाएंगे, जो आपको photon की कहानी सुनाते रहेंगे, भाड में जाने दो, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि photon का मतलब क्या है, तो photon का मतलब क्या है, energy का आने वाला एक छोटा सा packet, वो कैसा दिखता है, वो शारुक खान के दिखता है कितनी लेकर आता है, यह हमको यहाँ पर calculate करने होती है, तो इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखें, characteristic एगर मैं बात करूँ, एक photon, photon क्योंकि light का packet है, तो it travels with speed of light, तो photon travels with speed of light in vacuum, तो vacuum में यह किस की speed से travel करता है, light की speed से travel करता है, second, the frequency, the speed and wavelength, wavelength of photon, this changes in a medium, but its speed, sorry, its frequency and energy remains same, हाँ जी, आपने भी सिका, new equal to होता है, c upon lambda, तो जब आपका photon vacuum है, तब तो लाइट के speed से move करेगा, लेकिन जैसे ही वो किसी medium में एंटर करेगा, तो उसकी speed बदलेगी, उसकी wavelength भी बदलेगी, लेकिन दोनों का change एक दूसरे को balance करता है, इसकी frequency और इसकी energy हमेशा क्या बनी रहती है, सेम बनी रहती है, ठीक, तीसरी चीज, तीसरी चीज क्या है photon के बारे में, कि the rest mass of a photon is zero, rest mass का मतलब देखो, वैसे तो photon कभी rest पर आता ही नहीं है, वो हमेशा चलता रहता है, लेकिन अगर एक photon rest पर आ गया, तो उसका mass हम कितना लेकर चलेंगे, जीरो, यह कैसे हो सकता है, हाँ, यह होता है, यह Einstein's theory of relativity होती है, जो क्योंको बताती है कि किसी भी moving particle का जो mass होता है, वो 1-v square upon c, sorry, c square upon c square के एकल होता है, यहाँ पर v उस particle की speed है, और c light की speed के बराबर है, तो जब photon rest पर आ जाएगा, तो देखो, उसकी velocity 0 हो जाएगी, तो यह value क्या होगी, मिलाब यह term 0 हो जाएगा, आपके पास, 0 होते ही क्या होगा, m के लिए m0 के लिए m0 के लिए m0 हो जाएगी, और m0 होता हुता उसका rest mass, क्या होता हुता ही, तो यह equation से, I think मैं कुछ ultra सीदा बोल गया, सी स्क्वार मैनस V स्क्वार हाँ ठीक है तो V स्क्वार अगर आपको टर्म 0 हुआ तो यह लाइट के स्पीड से मुव कर रहा हो अगर वी स्क्वार को 0 पुट गर smiling तो यह रिस्ट पर आजाएगा एंप की वैल्यू किसके एको लोजाएगी एम नौट के अस ताइम पर हम इसे बोलते हैं इसका रेस्ट मास और फोटोन के रेश्ट मास को हम कितना लेकर चलते हैं 0 लेकर चलते हैं वहीं अगर यह light की speed से move कर रहा है तो c से c cancel हो गया मतलब यह 1-1 0 infinite तब उसका mass क्या होगा infinity की तरफ जा रहा होगा although वह possible नहीं है क्योंकि दुनिया में कोई भी particle light की speed से move नहीं कर सकता है लेकिन समझने की बात यह है कि इसका जो mass है जो इसकी speed 0 है of photon depends on its speed या आप चाहो तो kinetic energy भी बोट सकते है तो आपको स्यादा research करने के ज़रूत नहीं है इच्छीटे points है जो आपकी general knowledge के लिए है यह आपको पता होने चाहिए बाकि आपको इनके लिए और कोई tension नहीं लेनी है समझ गए इस चीज़ को चली यह थी Plank's quantum theory और यह थी characteristics of photon अब हम बात करें Plank ने बड़ी काम की चीज़ हमको बताई उसने बोला उसने discuss किया energy of photon को कि जो हम packet बोल रहे हैं इस packet की energy कैसे निकाली जाए उसने कहा कि देखो यह आपके पास कोई एक source है यह एक light bulb हो सकता है यह कुछ भी हो सकता है इस source से क्या हो रहा है radiation आ रहा है EMR तो Maxwell ने बताया कि source से जो radiation आ रहा है उसकी कुछ ना कुछ wavelength होगी कुछ ना कुछ frequency होगी तो photon ने यहाँ पर एक चीज गही कि जब photon ट्रैवल करता है तो वो किस नेचर को follow करता है वेव नेचर को और जब photon किसी surface पर strike करता है तो फिर क्या होता है उसका नेचर पार्टिकल हो जाता है और वो उस surface को क्या करता है टकराकर energy अपनी ट्रांसफर कर देता है तो Planck ने क्या किया किसी source से आने वाले इस radiation की wavelength को या frequency को इस photon की energy से relate किया उसने बोला कि जो energy होती है किसी भी photon की it is directly proportional to the frequency of radiation coming from a source इस source से जिस frequency से radiation आ रहा होगा उसी के directly proportional इसकी energy होगी बता अगर हम proportional design हटाएंगे तो यहाँ पर क्या आएगा एक concentration हम बोलता है है h e is equals to h new यह हो गई आपके पास energy of a photon का relation तो इस photon की जो energy है वो किस पर depend कर रही है कि कहां से आपका photon आ रहा है मेरे उपर जो light लगी एक tube light लगी रही है उस tube light से जो photon आ रहा है उसकी energy किस पर depend करेगी उस source के radiation की frequency पर या फिर उसकी wavelength पर आप जानते हैं new is equals to c upon lambda तो हम e is equals to क्या लगा सकते हैं hc upon lambda सभी बात है यह तो ही एक photon के वारे में अगर आपके पास एक से ज़्यादा photons हैं तो if there are n photons तो बताओ e is equals to क्या बन जाएगा n into hc upon lambda लिख सकते हैं तो equal to hc upon lambda एक photon के लिए अगर उस source से एक से ज़्यादा photons आ रहे हैं तो total energy कितनी हो जाएगी n into hc upon lambda सही है कोई दिक्कत है चली एक चीज तो यह हो गई कि प्लैंक ने क्या कहा और प्लैंक ने कैसे एक photon के एनर्जी को हमें calculate करवाया एक काम करो चलो पहले एक और शोड़ी चीज डिसकस कर लेते हैं फिर आप सब कुछ एक साथ ही copy कर लेना आपने यह लिख लिए होगा तो यह लिख लिए तो इतनी सी जगे खाली कर रहा हूं अब कि आग बास हम numericals पर आने ही वाले हैं तो numericals करने से पहले आपको एक units सीखनी है देख हम यह energy की बात कर रहे हैं तो units of energy जो होती है तो standard जो ऐसा unit है वो तो है joule और हम यह पर एक unit और यूज़ करते हैं electron volt 1EV तो E में आपको बता चुका हूं E हम यहाँ पर charge of electron को बोलते हैं तो 1 electron volt को अगर जूल में बदलना है तो कुछ भी मत करो बस charge of electron की value रख दो तो 1 electron volt कितना होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 joule होता है अच्छा यह आपका planks constant होता है H इसकी value तो आपको पता ही है 6.634 भी लिखते है 6.2 भी लिखते है into 10 to the power minus 34 joules into second होती है C आपकी speed of light है जिसकी value 3 into 10 to the power 8 meter per second होती है तो आप ध्यान दें energy calculate करने के लिए आपको हर बार H और C की value को यहाँ पर रखना होगा सभी बात है ना तो हम बार बार रखें इस से अच्छा इस value को हम calculate करके रख लें तो हमने क्या किया है H C की दो values हमें यहाँ पर याद रखनी होंगी which are very very important H C की एक value तो होती है 1,2,4,0 electron volt into nm और एक value होती है 1,2,4,0 electron volt into nm समझ मैं आपको H C की एक value तो होती है 1,2,4,0 electron volt into nm और एक value होती है 1,2,4,0 electron volt into angstrom यह थोड़ी सी approximate values है तो इनसे answers भी कहेंगे लेकिन ध्यान दें अगर आपके source की wavelength एंग्स्ट्रॉम में है तो आप यह form यूज़ करके direct उसके energy electron volt में निकाल लोगे और फिर electron volt को आप किसमें convert कर सकते हूँ सिमिलरली अगर wavelength nanometer में है तो आप आसानी से nanometer यहां रखके नहीं निकाल लोगे तो energy आजएगे electron volt में फिर से आप उसको जूल बे convert कर सकते तो इस आर वेरी वेरी इंपोर्डेंट इनको आप ज़रूर ध्यान रखें वैसे तो calculation करते करते अपने को याद हो हो गया अब यह पार्ट भी कॉपी कर लो फिर हम शुरू करते हैं questions के साथ तो start करते हैं अपने पहले question के साथ अगर है calculate the energy of 100 photons if the wavelength of the light is 2000 एंक्स्ट्रम सिंपल सा application है आपने formula सीख लिया है आपको energy निकाल लिए photons की तो energy का formula क्या होता है nhc upon lambda ठीक तो देखो photons तो हो गए 100 into hc के वाले आप ले लो 12400 electron volt into एंक्स्ट्रम अपन लेम्डा लेम्डा कितना है 2000 एंक्स्ट्रम तो देखो 100 700 गया जीरो से जीरो गया 1240 upon 2 यह बन जाएगा 620 electron volt जी था है electron volt में ठीक है अब अगर कुछ नहीं बोला है तो आपको जूल में represent करनी चाहिए इसको आप सॉल कर लो आपको अपना करेक्ट आंशर मिल जाएगा 621.1 दिया है क्योंकि यह अगर हम एक्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो फिर हम उससे इस तरह से सॉल्फ कर सकते हैं तो यह अप्रॉक्सिमेट आंशर है सही है कोई दिक्कत नहीं हमारा आंशर है 620 electron volt आप इसी से इसको यूज करेंगे चले आगे चलिए मूफ करते हैं अगले क्वेशन यह देखें लाइट सोर्स ऑफ वेवलेंथ 2000 एंग्स्ट्रॉंग एमिट्स 0.5 जूल एनरजी नंबर ऑफ फोटोंज एमिटेड फ्रम दे सोर्स आर देखो यह एक इंपॉर्ण टाइप है इसमें क्या होता आपको नंबर ऑफ फोटोंज नि पताओ एनरजी का फरमला क्या हो जाएगा एन टू एक सी अपॉन लेम्दा सही ना तो यह एनरजी तो है पॉइंट फाइफ इसे को स्ट्रॉंबर ऑफ फोटोंज आपको निकालना है पताओ एच सी के लिए हो जाएगी 12400 अपॉन 2000 तो पहले पहले क्वेशन क्या तो अगर आपने यह कर दिया तो आपका गेम हो जाएगा क्यों हो जाएगा क्यों कि आपने यूनिट्स पर ध्यान नहीं दिया है जब भी आपको नंबर ओफ फोटोंज निकालने हों देखो दोनों साइट की उनिट आपको क्या रखने है सेम इधर है जूल इधर एलेक्टोन अब कुछ भी कैलकुलेट करना हो दोनों साइट की उनिट्स आपको क्या होनी चाहिए सेम होनी चाहिए अदरवाइस आपका आंसर सही आई नहीं सकता है तो हमने गलती कर दिये आपको इस इलेक्टोन वोल्ट को किसमें बदलना है जूल में तो 1.6 इंटू 10 दूपा और मा बाकी वैलू का आप कैलकुलेट कर लो आपको नंबर और फोटो मिल जाएंगे इस वाले पार्ट में आपको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यूनिट्स के पर फोकस करना है वहां गलती बिल्कुल भी ना करें चलिए फिर देखें नेक्स्ट क्वेशन ये भी बड़ा मिली वाट तो वाट में किसको लिखते हैं पावर में इसको एक चुछटा टॉपिक बना के बढ़ते हैं फिर इस क्वेशन को हम सॉल्फ करेंगे ध्यान से देखना कि अगर हम किसी सोर्स के लिए पावर की बात करें पावर पावर पी का फरमला क्या होता है एनरजी अपॉ तो ख़ं सी वावऻल मने लें देखाए के की अन एनक होता है नंबर गवटों इन पावटों जो दो या एक की बातो है और जो भी चीज़ हम पर उन्हें टाइम लिखता है एक्चलिम उसको क्या बोल देता है रेट तो यह हो जाएगी रेट ओफ एमिशन ओफ फोटोन तो कभी कभी आपसे यह पूछ लेगा कि यह एक सोर्स है बताओ इस सोर्स से रेट ओफ एमिशन ओफ फोटोन क्या होगी तो पावर आपको दी हुई है देखो आप यहां से एन बाइटी की वैल्यू कैल्कुलेट कर सकते हो कर सकते हो ना इसी के उपर बेजड अपना एक क्वेश्चिन चोटा सा आपको सबको आप इधर जो एनरजी लिखोगे उसको आपको जूल्स में लिखना होगा एन बाइटी आपको कैल्कुलेट करना है हC की वैल्य हो गई 1240 इलेक्ट्रोन वोल्ट एनम अपन 620 यह एलेक्ट्रोन वोल्ट में आएगा इससे आप बदल दो जूल में और यहां से आप अपना आंशर कैल्कुलेट कर सकते हो बुला समझ में आ रहा है? कर सकते हैं तो यह एक और टाइप है जो आपसे Planks Quantum Theory के उपर पूछा जा सकता है आगे बड़ें? चलिए जो आपको अपना आंशर इसके अप्रोक्सिमेटल मिल जाएगा चलिए यह देखें यह question जो language में थोड़ा बड़ा है लेकिन जितना बड़ा है उतना ही आसान है कुछ भी नहीं है आपको ऐसे घुमाने की कोशिश की गई सुनना आपको जो भी रेप्टाइल है उसकी विजुल रेसेप्टर की उपर 850 एनम की वेवलेंथ आकर गिरी ठीक है और इस सिगनल को ट्रप करने के लिए आपको टोटल अरजी कितनी चाहिए इस वेवलेंथ से आपको इतने एनर्जी जनरेट करनी है तो बताओ वाट इस दा मिनिमम नंबर ओफोटोन एट मस्ट्राइब जो आपको मिनिमम एनर्जी चाहिए उसको आप किसके एकवल कर दो एन इंटू एच सी अपॉन लेम्डा तो 1240 इलेक्ट्रोन वोल्ट इंटू एन्म अपॉन 850 अब यह इलेक्ट्रोन वोल्ट है तो इसे बदल दो जूल में 1.6 इंटू 10 to the power minus 19 और आप यहां से n की वैल्यू कैल्कुलेट कर सकते हैं कैल्कुलेट कर लेना आपको अपना यह आंसर मिल जाएगा ठीक है देखो यह अप्रोक्शिमेट आंसर अगर आपको एक्जैक्ट आंसर चाहिए एच की विले रखना सी की विले रखना और फिर आ अपना काम चल जाएगा अप्रोक्शिमेट वैल्यू आएंगी बहुत बड़ा डिफरेंस आपको यहां पर नहीं मिलने वाला है तो यह हैं यूस प्लैंक्स कॉंटम ठीके अलग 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 लेंग्विज बना कर आपसे इस पर अलग अलग के क्टेगरी के लेते हैं फोटो डिसूसियेशन देखें क्या होता है फोटो डिसूसियेशन बहुत यह आसान से चीज़ है नाम से मतलब लाइट तो फोटो स्टैंड फोर लाइट और डिसिजिशन स्टैंड फोर ब्रेकिंग अगर आप किसी सबस्टांस के बॉंड को लाइट एनरजी लोगत अब दो फोटो डिसूसियेशन बोलते हैं तो ब्रेकिंग केमिकल बौन्ट फ्रेकिंग और फोटो डिसूसिन बेएक चीज़ थोड़ा यहाँ पर आपको य९ूनिट्स के ऊपर फोकस करना होगा वहां पर आप ''νस्टेक कर सकते तो बहुत ध्यान से देखें से मालो तो मेरे पास एक bond A B की बीच में तो किसी भी bond को break करने के लिए जो energy required होती है उसे हम बोलता है bond energy क्या बोलता है bond energy हम इस चीज़ को बोलते है साही है अब आप देखो bond energy bond energy हम कैसे define करते हैं तो bond energy हमेशे define होती है one mole के लिए is always defined for one mole कहने का मतलब इसका हम ऐसे define करेंगे bond energy will be the energy required क्योंकि आपने भी पड़ी नहीं होगी energy required to break one mole of a particular type of bond जैसे अभी आपने एबी में एक bond थोड़ा ऐसे अगर आप एक mole 6 into 10 to the power 23 bonds break करोगे तो जो energy आपको चाहिए होगी उसे हम क्या बोलता है bond energy important चीज यह है कि bond energy हमेशा per mole के लिए defined होती है आप इसकी unit भी देखोगे न तो आपको generally joule per mole या फिर kilo joule per mole ही लिखी हुई मिलेगी तो इससे एक बहुत important चीज आपको सीखनी होती है question आप कोई देखना होता है कि आप एक bond break कर रहे हो या फिर एक mole bond break कर रहे हो उसको भी हम questions के दुरू समझ लेंगे बट हाल फिलाल इस bond को तोड़ने के लिए जो भी energy चाहिए बताओ वो आपको किससे मिलेगी photon से ठीक है तो हम क्या बोलेंगे कि the energy required the energy required to break the bond will be supplied from the energy of incident light just light को आप इसके उपर गिरा रहे हो ठीक बेसिकली क्या है bond energy और light के नजी को आपको equate करना है अब depend करता है आपको कितने bond break करने ध्यान देना जिसे मैंने बोला कि इस bond की bond energy है x तो unit क्या होगी x kilojoule per mole बहुत ही ध्यान से समझें x kilojoule per mole का मतलब क्या है that is energy required to break one mole one mole का मतलब कितने bonds हो गए any bonds is x kilojoule per mole sorry x kilojoule ठीक है न एक mole bond तो कितने चाहिए x kilojoule अगर मैं आपसे बुलों एक bond तो आप देखो energy required to break one bond तो एक mole यानी na bonds को तोड़ने के लिए गर x kilojoule अगर चाहिए तो एक bond के लिए कितने चाहिए होगी हाँ very good x upon na kilojoule तो यह difference है अगर मैं आपसे एक bond तोड़ने को कहूं तो आपको bond energy को na c divide करना होगा अगर मैं आपसे एक mole bond तोड़ने को कहूं तो फिर आपको direct अपनी value x use करनी है ठीक तो अगर आप एक mole bond तोड़ रहे हो तो हम क्या बोलेंगे यह x kilojoule should be equal to n into hc upon lambda और अगर आप एक bond break कर रहे हो तो देखो एक bond तोड़ने लिए तो आपको एक ही photon चाहिए होगा एक photon एक ही bond break कर सकता है चाहँ तो इसको point बना लिखना one photon can only break one bond एक photon कभी भी एक से जादा bond break नहीं कर पाएगा क्योंकि photon bond कैसे ब्रेक करता है इस bond के उपर strike करके एक photon strike करेगा अगर इसके energy sufficient है तो इस bond को तोड़ देगा वनना से नहीं तोड़ पाएगा अगर आपको एक mole bond तोड़ने हैं तो आपको number of photons भी कितने चाहिएंगे एक mole अभी होता है कि आपने सारे photon यूज किये वह सारे के सारे उस bond को तोड़ पाएगा ज़रूरी नहीं है तो नंबर चेंज हो जाता है पर अभी धन रखें एक photon से एक ही bond break कर सकते हो आप एक photon से दो या दो से जादा bond break नहीं कर पाऊगे तो जब आपको एक bond break करना है तो जो photon आपको यूज करना होगा उसकी energy hc upon lambda की तो आप number of photon निकाल सकते हो या फिर आप यहां से क्या कर सकते हो इंसिरेंट लाइट की वेवलेंद को भी calculate कर सकते हो समझने इस बात को चलिए एक बार आप इसे copy करें फिर आप इसकी पर question की दूरू समझते है कि मैं आप से यहां पर क्या कहना चाह रहा हूँ चलिए तो शुरू करते हैं question के साथ calculate the wavelength of the photon of light required to break a CL-CL bond और पहली चीज़ आपको जो bond आपने दियू यह 1 mol के लिए तो बताओ energy required कितनी होगी 1.204 kilojoule upon na होगा बस होगया question solve this should be equal to क्या होना चाहिए hc upon lambda तो आपको यहां पर ने convergence इखाता हूँ मैं वैसे तभी आपको क्या करना है values रखने है 1.204 into 10 to the power 3 joule n की value हो गई 6.023 into 10 to the power 23 h हो गया 6.62 into 10 to the power minus 34 और c की value कितनी हो जाएगी 3 into 10 to the power 8 upon lambda यहां से हम lambda यह सब्सक्राइब कर सकते हैं एक तरीका तो यह है दूसरे तरीका क्या है देखो एक conversion में आपको सिखाता हूँ यह आप याद रखना वन इलेक्ट्रोन वोल्ट जो होता है वन इलेक्ट्रोन वोल्ट वो कितना होता है अप्रॉक्सिमेटली सिक्स किलो जूल पर मूल के हिसाब से होता है ठीक है आप इसका फायदा उठाओ लेखो आपको बॉंड एनरजी दी हुई है एक मॉल बॉंड की कितनी है 1.204 किलो जूल पर मूल ठीक है अगर आप इसको कनवर्ट करो तो आप क्या कर सकते हो 1.204 अपॉन 96 यह वाल्यू आपको मिल जाएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में और फिर आप इसको एक्वेट कर दो एचसी अपॉन लेम्डा के एचसी की वैल्यू कितनी हो गई सकते हो और वहां से आप इसके अंदर मिल जाएगी तो दोनों ही तरीके आपके सामने हैं आप किसी वी एक तरीकी को यूज कर सकते हो और वहां से आप इस पोटॉन की एनर्जी को कैलकुलेट कर सकते हो तो यह कन्मर्जन आप ध्यान रख लेना कि वन लेक्ट्रॉन वोल्ट पर एक्ट्रॉन बोलते हैं इसको जो होगा वह 96 किलो जूल पर मॉल के इक्वल होगा स्टैजिए इसको कैसे करते हम अगर बतायता हूं देखो एक एक एटम के लिए पर एटम पर मॉलिक्यूल तो वो 96 किलो जूल पर मॉल के बराबर होगी तो आप देखो एक मॉल बांड को तोड़ने में चाहिए 1.204 किलो जूल पर मॉल तो अगर हम इसको पर एटम में कनवर्ट करें तो डिवाइट करोगे 96 से तो यह आजाएगा इलेक्ट्रोन वोल्ट प लेंग्विज को यह कह रहा है calculate the number of photons of light required to dissociate 1 mol CL2 into CL atoms तो आपको 1 mol CL2 को break करना है तो देखो अगर आपको 1 mol CL2 को break करना है जो energy required होगी वो इस बार 1.204 किलो जूल होगी और इसका काम एक photon से नहीं होगा n into hc upon lambda solve कर लो lambda दिया है lambda देना भूल गया इसमें तो आप lambda के एक value लेना मालनों मैं आपको 2000 angstrom दे रहा हूँ ठीक ना गलती से दिया नहीं है इसके अंदर तो आप ले लो value लेंडा के लिए पता है hc पता है यहां से आप number of photons calculate कर सकते हैं तो बस इनके question करते हैं ध्यान रखना कि वह आप से एक clcl bond break करवा रहा है यह फिर वह आप से एक mol clcl bond break करवा रहा है कर सकते हैं चलिए यह थी अपनी planks quantum theory और उसके उपर बेस्ट कुछ छोटे-छोटे topics concepts जो आपको यहां पर सीखने होते हैं चलिए planks quantum theory को सीखने के बाद हम लोग move करें अपने अगले topic पर जिसका नाम है photo electric effect क्या कहते हैं इसे हम इसे जानते हैं by the name of photo electric effect तो देखें photo electric effect जैसे मैं आपको बताया light का nature dual होता है अभी हम आगे चलके और बात करेंगे यह फिर हम ऐसा करते हैं तो ठीक है बाद में discuss कर लेंगे तो उन्हें इस topic शुरू करी लिया है photo electric effect क्या होता है light के dual nature के उपर काम करता है जैसे आपने सीखा Maxwell ने light का wave nature बताया था लेकिन जब का plank था उसने light का क्या किया था particle nature बताया था उसने कहा था कि आप इंट्र रिफ्रेक्शन देखो रिफ्रेक्शन देखो डिफ्रेक्शन देखो वहाँ पर तो light किसकी तरह काम करती है वेव की तरह लेकिन वहीं पर अगर आप photo electric effect देखो black body radiation देखो तो यह दो फिनोमेना ऐसे हैं जो की light के कौन से नेचर को explain करते हैं पार्टिकल नेचर को explain करते हैं तो आभी ध्यान रखना photo electric effect सबसे पहले चीज इट सपोर्ट के इट सपोर्ट के पार्टिकल नेचर आउफ लाइट ठीक ये light के कौन से nature को support करता है particle nature को support करता है ठीक है क्या कहता है photo leaf effect बहुत ध्यान से देखें photo leaf effect में क्या होता है हमारे पास एक setup होता है तो आप फहले setup बनाता हूँ यह हमारे पास एक glass tube है ठीक इस glass tube में आप यहाँ पर एक metal plate लगाते हो क्या लगाते हो metal plate ठीक है तो यह मेटल प्लेट है है और यहाँ पर आप एक और इलेक्ट्रूड लगा देते हो ठीक है इसको आप connect करते हो एक पैटरी से बैटरी का यहाँ पर क्या काम है है वह भी आप बहुत जल्दी देख ही लोगे और इस तरह से हमारा इस सेटप क्या होता है complete होता है यह जो मेटल यहाँ पर हर कोई मेटल यूज नहीं कर सकते हो यह एक specific type of metals होती है वैसे हर मेटल के लिए केस हो सकता है लेकिन कितनी आसानी से काम हो सकता है उसके पर हम बात करते हैं तो कुछ metals ऐसी होती है जिनके उपर अगर light rays आकर गिरें अगर light rays आकर गिरें उनकी surface से क्या होते है हैleen electrons बाहर निकलते हैं और जब हैlectronic circuit में मूव करते हैं तो circuit में क्या होता है क्या होता है क्या होता है क्या होता है तो यह जो मैटल होती है इन मैटल को हम बोलते हैं फोटो सेंसिटिव मैटल क्या बोलते हैं फोटो सेंसिटिव मैटल एक चीज दूसरा यह यहां पर करेंट फ्लो होगा उस करेंट को हम लोग क्या बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक करेंट देखो इलेक्ट्वी इधर से इधर जा रहा है तो करेंट इधर से इधर आएगा तो इस तरह से गरेंट हो रहाए कि ठीक हुआ होगा सेट टीक दीवर्च्ण फीन हीक्ट्रीक हाट हिए एकित्वर्ड हुग्या अनोड पॉसिटेवलिट्यों जा रहा है कैज़र Capital march तो आपके पास क्या होगा current flow गाई जो current flow होता है current कौम कौन सा current बोलेंगे photo current बोलेंगे है सब्सक्राइब करेंट यह जा रहा होगा ना direction यह होगी ठीक है उल्टे वी दिरेक्शन तो इसका हम photo current बोलते हैं और यह जो effect आपने देखा इसी effect को हम क्या बोलते हैं photo electric effect बोलते हैं सब्सक्राइब तो आप यहाँ पर कुछ statements लिखें लिखें लाइट इस इंसिदेंट लाइट इस इंसिदेंट on certain metals certain metals electrons are ejected electrons are ejected out of their surface these electrons are called photo electrons electrons को हम लोग क्या बोलते हैं photo electrons technical error sorry आप जानते हैं phone और पुंगी तो कभी बत सकती है है ना चलिए हम कहाते हैं लिखेंगों photo electrons बोलते हैं थेक दे करेंट विच फ्लोस दू तो motion of electrons in the circuit is called photoelectric current कौन सा करेंट बोलते हम इसको फोटो इलेक्ट्रिक करेंट बोलते हैं एंड एंड इस फेनोमिनन इस फेनोमिनन इस कॉल्ट फोटो इलेक्ट्रिक और समझ रहे हैं तो सब्सक्राइब फोटेलेक्ट्रिक क्या होता है जब लाइट सटन मेटल की ऊपर आकर गिरती है उससे लेक्ट्रॉन को बाहर निकलते हैं और जब ये लेक्ट्रोन स्रक्रिक्ट में मूव करता है ध्यान रखना इसे लिए हो सकता है एनर्जी इतनी o की बहार निकल भा निकला वह कै cathored से कहां तक मुव कर रहा है एनोड कर रहा है दो यह लोड नेगिच मिनल कैतोड और यह आपका पॉजिटिव डर्मिनल है देखो इस पर पॉस्टिव चार्ज है एलेक्ट्रोन पर नेगिटिव चार्ज है बैटरी की वैसे एक एलेक्ट्रोन जैसे यहां निकला वह एलेक्ट्रोन क्या होगा एनोट तक पहुचेगा अगर हम बैटरी नहीं लगाते तो क्या होता अब थोड़ी देर में बताता है आपको क्या होता है तो सबसे पहले नहीं कोई देखना चाहिए कि क्या होता है फोटा ये जो मैटल होती है नहीं कौन से मैटल बोलता हैं फोटो 2007 अब और हर a risks हर मैंटल से लेक्ट्रान बाहर निकल सकता है तो हां लेकिन हर मैटल से लेक्ट्रान को बाहर निकालने के लिए आपको एक certain amount of energy चाहिए ही चाहूगी देखो ये जो metal है इसमें electron किसे ना किसी binding force से बंदेवे होगे अगर आपको इस electron को बाहर निकालना है तो इसको बाहर निकालने के लिए आपको क्या देनी पड़ती है एक certain amount of energy देनी होती है तो जो certain amount of energy देनी होती है उसका हम एक नाम रखते हैं और उसे हम बोलते हैं work function क्या बोलते हैं work function और बात करते हैं एक बड़े important term के बारे में that is called work function phi या कुछ लोग इसे thriss hold energy भी बोल देते हैं क्या बोलतेते हैं thriss hold energy generally आपको यह work function ही मिलेगा work function क्या होता है जैसा मैं आपको बताया electrons एक metal के अंदर किसी ना किसी attraction force से बढ़े होंगे तो इस attraction force को break करने के लिए आपको electron को energy supply करने पड़ेगी तो वह जो minimum energy required है so, the minimum minimum energy required for what to eject an electron out of out of the surface of metal out of the surface of metal is called its work function तो सबसे पहली चीज़ एक metal से electron को बहार निकालने के लिए आपको जो minimum energy supply करने पड़ती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं उसका work function बोलते हैं characteristic होती है unique property जिसे मेरी एक अपनी खुद की कुछ ना कुछ खुद की एक अलग property जो किसी और के पास नहीं है समझे रहे हो ना तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं उसका characteristic बोलते हैं जिससे आप उसको पहचान जाओ एक ही बार में इसको पहचान जाओ पहचान लेते हैं तो इसको हम characteristic बोलते हैं हर metal की अपनी ये characteristic work function होगी दो metals का work function generally क्या होता है अलग-अलग होता है कुछ एक के लिए same हो सकता है लेकिन इन general क्या होता है अलग-अलग होता है ऐसे हम एक और देखो अब यह जो work function है यह electron को बहार निकालने के लिए energy है बताओ यह energy आएगी कहां से हां light से तो क्या होगा यह light की जो wave है यहां जाके incident होगी वो इस electron को ऐसे क्या करेगी बहार निकालेगी इस light के पास भी तो minimum energy होनी चाहिए तो जो light की पास minimum energy होती है उस उसको हम या तो threshold energy बोल सकते हैं या फिर हम उसे एक और term से define करते हैं threshold wavelength threshold wavelength तो यह threshold wavelength को हम new not से denote करते हैं और इसको हम क्या बोलेंगे it would be the minimum frequency sorry threshold frequency लिखें wavelength लिख दिया मैंने threshold frequency wavelength भी लिखेंगे भी threshold frequency new not the threshold frequency क्या होगी the minimum frequency of incident light required to eject electron out of out of the surface of metal ठीक है मेरे साथ साथ लिख लिखेंगे आप is called its threshold frequency समझ गए incident light की वह minimum frequency जिसके नीचे अगर frequency उससे कम हुई तो electron बहर निकलेगा ही नहीं frequency light की उसके बराबर या फिर क्या होने चाहिए उससे ज्यादा ही होनी चाहिए वह minimum value जिससे ज्यादा frequency पर लेक्टरन बहर निकलेगा उससे हम threshold frequency बोलते हैं देखो यह threshold energy यह threshold frequency सेम ऐसी मैं एक और term define कर सकता हूँ that is called threshold wavelength क्या बोल सकते हैं हम लोग threshold wavelength तो देखें क्या होती है threshold wavelength बहुत ही असान है definition पर focus करना यह तो आप जानते हो frequency और wavelength ultra related होते हैं new equal to c upon lambda तो आपने frequency के definition क्या लिखी the minimum frequency लिखी ना तो वेबलेंट में क्या आएगा हाँ very good wavelength में क्या आएगा the maximum wavelength यह definition में थोड़ा ध्यान रखना आप कभी कभी ऐसा लिखाओ मिल सकता आपको इसमें minimum wavelength लिख लिया तो गलत हो जाएगा है ना तो the maximum wavelength required to eject an electron out of the surface of metal तो यह तीन टर्म्स हम डिफाइन करते हैं थ्रस्षोल्ड एनर्जी और फिर वर्क फंक्शन बने रादर वर्क फंक्शन थ्रस्षोल्ड frequency threshold wavelength जिसको हम lambda not 3 पर आप देखो यह वव एंटरजी है जो electron को बहर mattress के लिए चाईए यह वो frequency है जो electron को बहर निकालने के लिए और यह वह wavelength है जो electron को बहरी कालने के लिए चाहिए तीनों एक ही तो काम कर रहे हैं मलब तीनों एक ही चीज़ को denote कर रहे हैं यानि हम इन तीनों को relate कर सकते हैं कुछ ऐसे कि आपको जो work function phi होगा वो h new 0 या फिर hc upon lambda 0 के equal होगा तो ये चीज़ का आप ध्यान रखें phi is equal to होता है h new 0 या फिर hc upon lambda 0 metal के work function को आप incident light की threshold frequency और threshold wavelength से क्या कर सकते हो relate कर सकते हो आई बास समझ में तो ये था आपका introduction of photoelectric effect photoelectric effect क्या होता है photoelectric effect कौन शो कर सकता है और photoelectric effect show करने के लिए आपको किन किन terms की जरुरत होती है आज हम यहीं तक complete कर रहे हैं next class हम यहां से आगे continue करेंगे कि हम देखेंगे कि किस condition में photoelectric effect होता है दूसरा हम लोग यह बात करेंगे हम यह equation derive करेंगे जिसे हम photoelectric equation के नाम से जानते हैं तो आप Planks quantum theory के उपर based questions के practice करें हम लोग मिलते हैं next class और यहां से आगे continue करते हैं